चलते चलते मौत, क्या कोरोना इफेक्ट है? यह खबर देखिए। जम्मू के युवक की south korea में हार्ट अटैक से मौत हो गई। जम्मू के अनिल की south korea में दिल का दौरा पड़ने से मौत हो गई। चलते चलते अचानक सड़क पर गिर पड़ा अनिल कुमार। C C T V फुटेज से इस हार्ट अटैक का खुलासा हुआ। जम्मू का अनिल तीन साल से south korea में एक फैक्ट्री में काम करता था और तीस अगस्त को जब वो एक सड़क पर जा रहा था तभी वो एक पल के लिए रुका और फिर औंधे मुंह नीचे गिर पड़ा और डॉक्टरों ने बताया कि दिल का दौरा पड़ने से उसकी मौत हो गई। लेकिन यह पहला मामला नहीं है, देश में भी कई ऐसे ही मामले आ चुके हैं जहां लोग डांस कर रहे हैं, डांस करते करते परफॉर्म कर रहे हैं, गाना गा रहे हैं, परफॉर्म करते करते उनको हार्ट अटैक आ जा रहा है। जम्मू में ही आठ सितंबर को जो घटना हुई उसने सभी को चौंका के रख दिया। एक बीस साल का युवक एक लड़की का भेष धारण कर कर एक जागरण में डांस कर रहा था मंच पर और तभी वो गिरता है और उसको भी इसी तरह से दिल का दौरा पड़ता है, उसकी मौत हो जाती है। नाचते नाचते बरेली में ही एक सितंबर को ऐसा ही एक मामला सामने आया जहां एक शख्स, अधेड़ उम्र का शख्स, नाचते नाचते गिरता है, उसकी मौत हो जाती है। ऐसा ही एक मामला मैनपुरी से आया चार सितंबर को, जहां एक जागरण के दौरान एक शख्स हनुमान जी का रूप धारण कर वहां पर नृत्य कर रहा होता है और तभी वो भी गिरता है और उसकी भी मौत हो जाती है। क्या ये कोविड के बाद के बीमारियों की वजह से है? कोविड के बाद शरीर कमजोर हुआ है, हमारी प्रतिरोधक क्षमता कम हुई है, हमारा दिल कमजोर हुआ है, इस वजह से है या इसका कुछ और कारण है? यह समझने की कोशिश करेंगे हम। हमारे साथ डॉक्टर एम वली हैं, कार्डियोलॉजिस्ट हैं और आपने tv nine Bharatvarsh पर इनको कई बार देखा है जब कोरोना के दौरान ये आप लोगों को सलाह देते थे कि क्या करना चाहिए। डॉक्टर साहब, स्वागत है आपका। अब तो कोरोना के बाद भी बहुत जरूरत पड़ रही है आप लोगों की लोगों को। सर, नाचते नाचते चलते चलते south korea में एक तीस साल का लड़का जो अमूमन इस उम्र में सेहतमंद माना जाता है, वो चल रहा है, रुकता है, औंधे मुंह गिरता है और फिर बताया जाता है कि हार्ट अटैक से उसकी मौत हो गई। ये क्या हो रहा है सर?
ये कोविड ने हमारे हार्ट को प्रभावित किया है। कोविड ने प्रीमेच्योर कोरोनरी आर्टरी डिजीज जो पहले से ही एक नोन एंटिटी थी उसको दोबारा से बढ़ा दिया है। वैसे भी आ, हमारे देश में यंग कोरोनरी आर्टरी डिजीज पाश्चात्य देशों से दस साल पहले होती है, इसीलिए आपने जो ये चार वाकयात गिनाए हैं सितंबर महीने के एक, दो, तीन दिन और फिर पांचवें दिन, ये रोज देखने में आने लगा है और ये अनयूजुअल है, बहुत ज़्यादा अनयूजुअल है। और सबसे पहली सावधानी मैं यही बताऊंगा लोगों को कि इसमें वीगरस एक्सरसाइज बिल्कुल नहीं करनी है। अब हम उसके आगे भी चले गए कि वॉक करते करते कोलैप्स हो गए, वो जम्मू के थे और वो वॉक करते करते कोलैप्स हुए।
हम्म
तो कहीं ना कहीं हमको इसमें बहुत ज़्यादा सावधान रहने का समय आ गया है। कोरोनरी आर्टरी डिजीज जो है, यंग कोरोनरी आर्टरी डिजीज के नाम से जब जानी जाती थी, उसमें कोविड से इजाफा हुआ है और मुझे ऐसा लगता है कि इजाफा हुआ है और चिंता,
नहीं डॉक्टर साहब, जरा हमारे दर्शकों को आसान भाषा में समझाइए। वो लोग जो दिल की बीमारी से पीड़ित हैं और उनको कोविड हो गया, उन्हीं को ये हो रहा है, या जिस किसी को भी कोविड हुआ उस किसी को भी ये हो सकता है?
मैं तो कहूँगा रोहित सरदाना जी को जब हो सकता है, उससे पहले और भी लोगों को, केके को हो सकता है, और कई सिंगर्स को और हुआ है, और ये जो है शॉन वॉर्न और प्लेयर्स लाइक क्रिस्टियानो जूनियर को हुआ है, डॉक्यूमेंटेड हैं ये किस्से, और ये बहुत ज़्यादा इसमें चिंता का विषय बन चुके हैं और हम लोग इस पे बहुत ज़्यादा इस वक्त सोचने भी लगे हैं।
हम्म
अभी एक यंग लेडी अभी प्रोग्राम में आने से पहले तैंतीस साल की है, उनको हाई ब्लड प्रेशर है, उनको हार्ट की बीमारी मैं सस्पेक्ट कर रहा हूँ। तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा होने लगी हैं। लेडीज़ में कॉन्ट्रासेप्टिव्स के बाद पहले ये देखा जाता था, लेकिन अब पोस्ट कोविड जो है ये बहुत ज़्यादा।
तो करना क्या चाहिए डॉक्टर साहब? आप उन लोगों को जिनको दिल की बीमारी है उनके लिए और जिनको नहीं है उनके लिए अलग अलग क्या सलाह देंगे?
संक्षेप में मैं सब लोगों को सब लोगों को ये सलाह दूंगा कि अपना आइडियल वेट मेंटेन करें और बहुत खर्चे से बगैर, मैं बहुत सस्ती सलाह दूंगा, अपनी पल्स रेट चेक करते रहें। एक महीने में एक बार या दो महीने में एक बार अपना ब्लड प्रेशर चेक करा लें, तीन महीने में, छः महीने में एक बार अपनी ब्लड शुगर चेक करा लें और पूरी नींद सोएं, डी स्ट्रेस करें अपने को। जिनको ऑलरेडी हार्ट डिजीज डायग्नोज्ड है या ब्लड प्रेशर और डायबिटीज डायग्नोज्ड है, उनके लिए बहुत सावधान रहने का समय है। वो अपने ब्लड प्रेशर को और डायबिटीज को कंट्रोल करें, वेट को भी कंट्रोल करें, नियमित रूप से डॉक्टरी सलाह लें हर तीन महीने।
नहीं, बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि एक्सर्शन की वजह से हार्ट पर प्रेशर पड़ता है, तो क्या आप क्या आप ये रिकमेंड करते हैं कि जो हार्ट के पेशेंट्स हैं वो ऐसी कोई एक्सर्शन वाली एक्सरसाइज में शामिल ना हो, मेहनत का काम ना करें? अब जो रोजी रोटी कमाने के लिए जिसको रोज मेहनत करनी है वो क्या करेगा सर?
उनको हम ये सलाह देते हैं इन जनरल कि आपने जो वर्ड यूज किया एक्सर्शन, तो ट्रेडमिल से रिलेटेड, भागने से रिलेटेड, रनिंग से रिलेटेड जो एक्सरसाइज है उसमें अभी विराम लगा दें, केवल वॉक करें हल्का, और खान पान पर ज़्यादा ध्यान दें और अपने ब्लड प्रेशर पर ज़्यादा ध्यान दें, अपने वेट पर ज़्यादा ध्यान दें, वीगरस एक्सरसाइज ना करें।
हम्म हम्म
और एक मैं सावधानी अपने सब मरीजों को बताता हूँ कि जब हम फुल स्टमक होते हैं, खाना पेट में होता है, उस समय ज़्यादा एक्सरसाइज, व्यायाम, जिम जाना, जीना चढ़ना और अपनी वाइफ से मिलना, ये सब चीज़ें अवॉइड करें।
हम्म
इस तरह के केसेस सामने आए हैं जब फुल पेट हम होते हैं तो खून का दौरान हार्ट में कम होता है और उस समय हार्ट अटैक की संभावना बढ़ जाती है।
ठीक है, मतलब आप कह रहे हैं कि जब कभी भी एक्सरसाइज करने जाएं या मेहनत का काम करें तो आपका पेट इतना भरा नहीं होना चाहिए, आप ये खाली होना चाहिए।
खाली होना।
ठीक है, मेरे साथ डॉक्टर वाली आप बहुत काम की बात बता रहे हैं, मुझे लगता है आपकी ये बातें बहुत सारे लोगों की जान बचा सकती हैं और बहुत सारे लोगों को मौका रहते सचेत कर सकती हैं। आप मेरे साथ रहिए। हमारे साथ डॉक्टर अंशुमन भी जुड़ चुके हैं धर्मशिला अस्पताल से। डॉक्टर अंशुमन, आपका भी बहुत स्वागत है। देखिए भाई, अभी मैं अपने दर्शकों को आप लोगों का परिचय दे रहा था तो ये कह रहा था कि कोरोना काल के समय आप लोगों ने बहुत लोगों को बहुत अहम सलाह दी है, लेकिन डॉक्टर अंशुमन अब आप लोगों की जरूरत कोरोना के बाद भी देखिए कैसे पड़ रही है। लोग चलते चलते गिर के मर जा रहे हैं, हार्ट अटैक बताया जा रहा है, डांस करते करते गिर रहे हैं और उनको बताया जाता है कार्डियक अरेस्ट आया हुआ है।
डॉक्टर अंशुमन, कोविड के अनगिनत मरीजों को आप लोगों ने ट्रीट किया है, क्या ये केवल और केवल कोविड का असर है कि उसके बाद लोगों की प्रतिरोधक क्षमता, उनके शरीर के अंग कमजोर हो गए और इसलिए ये सब हो रहा है?
जी बिल्कुल सही फरमाया। देखिए, ये सिर्फ कोविड का मानना बिल्कुल सही नहीं है। डॉक्टर एरिक जो New England Journal of Medicine के एडिटर हैं, उन्होंने दिखाया था माइक्रो एंजियोपैथी कोविड का एक कॉम्प्लिकेशन है जिसके कारण लंग इंजरी होती है और कोरोनरी आर्टरी प्रॉब्लम होती है।
हम्म
ये एक पॉसिबिलिटी है। लेकिन कोविड के बाद पूरा वैश्विक स्तर पे लोगों की सोच और आ, मानसिक तनाव एक अलग स्तर पे चला गया, जिसमें लोग एक्सेसिव फिटनेस, एक्सेसिव इम्यूनिटी के चक्कर में बहुत सारी चीज़ों का ये करने लगे, जिसमें एक एक्सेसिव एक्सरसाइज, टारगेट ओरिएंटेड बहुत सारी चीज़ें ऐसी करने लगे। और साथ में बहुत जी
अच्छा डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब आपसे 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 क्योंकि आपको हम दिखा नहीं पा रहे स्क्रीन पर, आपका जो फ्रेम आ रहा है वो रोटेट आ रहा है, हॉरिजॉन्टल कर लीजिए वर्टिकल की जगह उसको, ताकि हम उसको दिखा पाए। आप उसको पोर्ट्रेट में कर लीजिए, मुझे पी सी आर ये कह रहा है, फिर हम आपको ऑन एयर लेकर आते हैं तो आप आपसे लोग ज्यादा कनेक्ट कर पाएंगे।
जी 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 जी
आप बोलिए।
जी जी अभी आप डॉक्टर वली को ले ले, मैं ये करके कनेक्ट होता हूँ।
ठीक है डॉक्टर वली, जो बात डॉक्टर अंशुमन कह रहे थे इसको आप आगे बढ़ाना चाहेंगे? अब ठीक है डॉक्टर अंशुमन, आप डॉक्टर अंशुमन अब ठीक है, अब आप सही आ रहे हैं, बताइए।
हाँ, डॉक्टर अंशुमन और हम।
डॉक्टर वली आते हैं आपके पास। डॉक्टर अंशुमन अब आप दिख रहे हैं, लाइव हैं, बताइए, सही दिख रहा है आपका फ्रेम?
जी हाँ, तो मैं कह रहा था इसमें ये ये कह देना सिर्फ कि कोविड ही एक रिस्पॉन्सिबल है ऐसा नहीं है।
हम्म
जैसा मैं कह रहा था, इसमें एक्सेसिव इम्यूनिटी के चक्कर में और मोटापे डायबिटीज के चक्कर में लोगों ने फिटनेस प्रोग्राम को इस तरह से अपनाया है कि एक्सेसिव जिम एक्टिविटी और जिम में क्या सप्लीमेंट दे रहे हैं उनको पता नहीं है, जिसके कारण बहुत सारी चीजें ऐसी हो रही है जिसका निगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है।
हम्म हम्म
और अपेरेंटली आपको पता चलेगा कि जिन्होंने सिगरेट पी है, शराब पी है, बिल्कुल फिट रहते थे, एक्सेसिव जिम करते थे और उनको सडन कार्डियक अरेस्ट हो गया। कार्डियक अरेस्ट को समझना है, cardiac arrest always doesn't mean कि उसको हार्ट अटैक मतलब मायोकार्डियल इंफार्क्शन ही हुआ होगा। कार्डियक अरेस्ट का मतलब है कि दिल की धड़कन का रुक जाना।
हम्म
दो पॉसिबिलिटी बनती है, एक एम आई मायोकार्डियल इंफार्क्शन मतलब उसमें खून का संचार बंद हो गया और हार्ट रुक गया। दूसरा हो सकता है एरिथमिया। लोगों ने इस चक्कर में एक्सेसिव कॉफी का इस्तेमाल या ऐस
तो सर मेरे पास समय कम है, डॉक्टर अंशुमन कुछ सलाहें तो डॉक्टर वली ने दी हैं, कुछ सलाहें अगर आप भी ऐड ऑन करना चाहें।
जी मैं एड ऑन यही करना चाहूँ, try to be as natural as possible. किसी चीज का अतिशयोक्ति बहुत अति अति सर्वत्र वर्ज्यते जो कहा जाता है, अति किसी चीज की ना करें, ना फिटनेस की, ना किसी भी तरह के एक्सरसाइज या जिम की।
हम्म हम्म
एक natural back to basics lifestyle पे आ जाए।
हम्म
पोस्ट कोविड जो आपकी प्रॉब्लम है वो डॉक्टर डिटेक्ट कर लेगा, आप उसमें ज्यादा दिमाग ना लगाएं और अपने मानसिक तनाव को कम करें।
ठीक है, ठीक है, बहुत शुक्रिया डॉक्टर अंशुमन आपका, डॉक्टर वली आपका भी बहुत शुक्रिया हमारे दर्शकों को ये बताने के लिए कि एक तो इससे आप घबराइए नहीं, पैनिक में मत आइए, दूसरा नेचुरल चीज़ों की तरफ लौटिए और किसी भी चीज़ की अति खराब होती है, ये हमारे बड़े बुजुर्गों ने हमेशा हमें बताया है, तो उन सब चीज़ों का ख्याल रखिए। और अगर आपको कोविड हुआ है तो डॉक्टरों से चेकअप कराइए अगर आपको कोई दिक्कत है, और ऐसी चीज़ें क्योंकि पोस्ट कोविड ज़्यादा बढ़ रही हैं इसलिए थोड़ा सा एहतियात जरूर बरतिए।